Hello everyone and welcome to Taksha's world. आज है हमारा शिमला में डे थ्री। तो हमने कर लिया हमारा ब्रेकफास्ट ब्यूटीफुल सा व्यू एंजॉय करते हुए। और आज हम जा रहे हैं नालदेहरा में कुछ स्पॉट्स है वो कवर करने। तो यहाँ पे Sutlej river, picnic point, movie point, Shali peak, ये सारी चीज़ें दिखाई देंगी। ये है पिकनिक पॉइंट और हमने हॉर्स भी लिए थे, फाइव हंड्रेड पर हॉर्सेस थे। हॉर्स राइडिंग किया, जिप लाइन किया। फर्स्ट टाइम हम तीनों ने भी जिप लाइन की लाइनिंग की क्योंकि आ, मैं और सोनल थोड़ा स्कैर्ड ही रहते हैं, बट सोनल ने भी किया, मैंने भी किया और अद्वित ने भी किया। हमें बहुत मज़ा आया। वहाँ पे ट्रेडिशनल ड्रेसेस पहन के फ़ोटोज़ भी आप खिंचवा सकते हैं। हमने भी फ़ोटोज़ कुछ वहाँ से खिंचवाए। और वहाँ जाने के बाद आपको एक मैगी पॉइंट भी मिलेगा जहाँ से आप मैगी खा सकते हैं, गरम गरम चाय, नाश्ता। हमने थोड़े से कुछ पिक्चर्स क्लिक करवाए हमारे। उसके बाद हम चले गए थे गोल्फ़ क्लब। गोल्फ़ क्लब में एक्चुअली अलाउ नहीं करते हैं। अगर आपको सीखना है और वहाँ पे करना है प्रैक्टिस तो उसके कुछ चार्जेस हैं, वो आप पे करके आप सीख सकते हैं। ये क्लब अंदर से इतना खूबसूरत था, पूरा वुड से बना हुआ था, हर चीज़ वुड की थी वहाँ पे। सीलिंग जैसे आपने देखा वो भी पूरा वुड से था। वहाँ से व्यू बहुत ही ज़्यादा सुंदर था। और भैया बता रहे थे यहाँ से जब बारिश के टाइम पे भी व्यू बहुत अच्छा होता है। अब हम पहुँच चुके हैं पीक में। यहाँ पे एक मंदिर था जहाँ पे हम नहीं गए, और यहाँ से व्यू अच्छा था, एकदम पीक में थे हम। और ये थे हमारे क्यूट से हॉर्सेस जिसका नाम था प्रिंस, लकी और बादल। इनके मेंटेनेंस बहुत होते हैं, भैया बता रहे थे, क्योंकि ये थोड़े फरी है तो इन्हें नीट क्लीन रखना पड़ता है। और हमने फिर से थोड़े से पिक्चर्स क्लिक किए और उसके बाद हम चले गए हमारे रिवर राफ्टिंग के लिए। आ, हमारे साथ अद्वित था, हमारा बेटा था, इसलिए हमने प्राइवेट एक राफ्ट बुक की थी क्योंकि हमें ज़्यादा एडवेंचर करना नहीं था। <clears throat> और काफ़ी टाइम हो चुका था, हमें रिवर तक पहुँचते पहुँचते फोर थर्टी ऐसे हो गया था। और जैसे आपको पता है अभी ठंड का टाइम है तो शाम जल्दी हो जाती है। और ये थे हम एकदम एनर्जी के साथ, जो हमारे गाइड थे वो बहुत अच्छे थे, फुल ऑफ एनर्जी, और उन्होंने हम हमें भी बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक कर दिया था। तो we were very excited क्योंकि ये हमारा फर्स्ट रिवर राफ्टिंग था। और इतना खूबसूरत व्यू था क्योंकि हम जिस टाइम पे गए थे काफ़ी शांत हो गया था, हम लास्ट थे जाने वाले राफ्ट करने के लिए। और ये थोड़ा सा भैया स्टंट कराते हुए हमें, एक्चुअली वो खुद बहुत ज़्यादा केयरफुल रहते हैं, अगर बच्चे हैं तो वो ज़्यादा कुछ करते नहीं हैं। बहुत बहुत स्मूथ था, बहुत अच्छे से हम गए।
और फिर हमने डिसाइड किया कि हम थोड़ा सा एक रिवर साइड में रुकेंगे। अद्वित को सैंड्स बहुत पसंद है, उसे बीचेस बहुत पसंद है तो वो अपना खेलने में लग गया था और हम व्यू इंजॉय कर रहे थे। हम सनसेट देख रहे थे, वहाँ से सनसेट इतना प्यारा दिख रहा था। आप जहाँ पे भी नज़र घुमाएंगे वहाँ पे पहाड़ ही पहाड़, बीच में रिवर, आप बीचों बीच खड़े हैं, बहुत शांत माहौल, बहुत ही अच्छा लग रहा था। उसके बाद फिर हमने वहाँ पे कुछ फ़ोटोज़ क्लिक किए। अद्वित जाने के लिए रेडी नहीं था, उसे हमें हमें <laughs> गोदी लेकर ज़बरदस्ती वहाँ से निकलना पड़ा क्योंकि बहुत शाम हो रही थी और हम बहुत लेट आए हुए थे, तो हमें ज़बरदस्ती उसे लेकर निकलना पड़ा। और ये हम <laughs> अद्वित को ज़बरदस्ती लेकर जाते हुए, पानी बहुत ज़्यादा, बहुत बहुत ही ज़्यादा ठंडा था। एक्चुअली शाम का वक्त था और कोई भी नहीं था, तो इतना शांत माहौल था, सिर्फ पानी की आवाज़, चिड़िया की आवाज़ और मोर की आवाज़ आ रही थी। इवन हमने वहाँ पे दो मोर भी देखे। हम हमारे फ़ोन्स बाहर नहीं निकाल सकते थे, वो भैया ने बैग में डलवा कर रखे हुए थे, तो उनके गोप्रो में गोप्रो में जो भी वीडियोज़ और फ़ोटोज़ ली गई हैं वो सारे भैया के गोप्रो में ही ली गई हैं, तो वो हम कैप्चर नहीं कर पाए, नहीं तो हमें इस साइड पे ही हमें दो मोर दिखाई दिए थे, जो कि बहुत अच्छा था, मतलब हम बिलीव नहीं कर पा रहे थे। और ये हम मैगी पॉइंट फिर से आ गए हैं थोड़ा पेट पूजा करने के लिए। और इस टाइम पे हमें बहुत ज़्यादा ठंडी लग रही थी क्योंकि पानी भी ठंडा था और हम जिस जहाँ पे थे वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ठंड थी और हवाएं चल रही थी, ठंडा ठंडा था। तो फिर हमने मैगी बनवाई, <clears throat> हमने मैगी खाई, हमने बोला भैया थोड़ा सा आग और लगा दो, तो उन्होंने अच्छे से आग जला दी थी और हम मस्त हमारा गर्मा गर्म मैगी इंजॉय करते हुए व्यू इंजॉय कर रहे थे। और इतना खूबसूरत व्यू था। I think मैं ना, हम ये वीडियो में कैप्चर नहीं कर सकते जो व्यूज़ है और जो हमने एक्सपीरियंस किया है वो आप एक्सपीरियंस करके ही आपको पता चलेगा। और शायद मैं इतना अच्छे से एक्सप्लेन भी नहीं कर पा रही हूँ आपको कि कैसा था वो माहौल। और it was very peaceful और मतलब वो मिलता है ना दिल को सुकून वाला फीलिंग, वैसा वाला था। और ये हमने खाना पीना हमारा सब कुछ हो गया। और ये है हमारे कुछ फ़ोटोज़। हम वहाँ पे काफ़ी सारे पत्थर वगैरह थे जो कट जाते हैं पानी की वजह से और बहुत प्यारा पैटर्न शेप ले लेते हैं। ये सनसेट का, ये हमारे मैगी पॉइंट का। और ये था आज का vlog. Thanks for watching. Please do like, comment, share and subscribe. Thank you so much.